तो नमस्कार और स्वागत है आप सभी का। दोस्तों वीडियो पर बने रहिएगा। ये है Akshardham metro station का इलाका जो यमुना नदी के बाढ़ के कहर से ग्रसित है। मैंने कुछ ऐसे दृश्य दिखाए इस वीडियो में कि जहां पर ना तो मीडिया पहुंच रहा है, ना तो जो है कोई अदर व्यवस्था है कि जहां से लोगों के बीच में आए। ये आप देख रहे होंगे आपके लेफ्ट साइड से Akshardham metro station से मेट्रो आती है और आपके जो राइट साइड में अभी हम दिखाते हैं कि जो राइट साइड है वो जो है आपका पड़ जाता है यमुना बैंक मेट्रो स्टेशन और ये नोएडा और दिल्ली को जोड़ने वाला फ्लाईओवर है। और ये जो है आप जो मेट्रो आप देख रहे हैं ये जा रहा है यमुना बैंक की तरफ। और दोस्तों ये जो आप अपार्टमेंट देख रहे हैं ब्रिज के उस साइड में, यानी कि मेट्रो के उस साइड में, पूरा पानी से भरा हुआ है। और जो अभी अपार्टमेंट देख रहे थे उसके गेट पे जो निचले इलाके के लोग थे वो बेचारे यहाँ पर आकर सड़क पर रह रहे हैं। और प्रशासन के तरफ से इस साइड में कुछ व्यवस्था है, खाने पीने का लोग आते हैं, खिलाते हैं, लंगर लगाते हैं। और अक्सर आपने देखा होगा दिल्ली में इस समय जल भराव का बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है, तो जो यू, यूपी और बिहार की बसें आती हैं वो यहीं से रुकना चालू हो जाती हैं। यहाँ पर जो निचले इलाके के लोग थे, शरणार्थी हैं इस टाइम, वो रोडों पे रह रहे हैं। और ये जो यूपी बिहार के ढेर सारे यात्री हैं, पहले ही यहीं पर ही बस रोक दिया गया है। यह है Akshardham metro station से एक स्टॉप पहले अगर दिल्ली के साइड से आते हैं यमुना बैंक का मेट्रो स्टेशन। और अक्सर आप लोग अगर मेट्रो से सफ़र किए होंगे, आप लोगों को मेट्रो दिख ही रहा होगा, ये वाला अपार्टमेंट आपको दिख जाता है। बाकी यमुना बैंक से आगे हम निकल के आए हैं और ये अक्षरधाम यानी कि गणेश नगर के जस्ट बगल से इतना ज़्यादा जल भराव है। मैंने सोचा एक वीडियो शूट करें और आप लोगों को दिखाएं। ये रेलवे लाइन है जो नई दिल्ली को जाती है, आनंद विहार से आती है, लेकिन एक ही एक पटरी पे कम से कम मान के चलिए तीन तीन चार चार ट्रेनें लगी हुई हैं। सिग्नल नहीं मिलता है, बाई the way signal इन लोगों को मिलता है तब निकलती हैं। बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है पानी का। और आप लोग जहाँ भी रहें सुरक्षित रहें, अपने आप को बचा के रखें।